Hello friends, my name is Ajit and welcome back to Mechanical Adda online learning platform. So friends, जैसा कि आप जानते हैं कि वीएसएससी का एग्ज़ाम आपका जितने भी टेक्निकल असिस्टेंट पोस्ट है, scientific assistant post, library assistant post, इन सभी का 30 जुलाई को है। सो, इसका एडमिट कार्ड 14 जुलाई को रिलीज़ होने वाला था, जो कि अब हो चुका है। तो कैसे एडमिट कार्ड आपको डाउनलोड करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। कुछ दिन पहले अपडेट दिया था कि 14 जुलाई को आपका एडमिट कार्ड लॉन्च होने वाला है। तो ऑफिशियल वेबसाइट है आपका यहाँ पे और देख सकते हो V S S C recruitment R M T three twenty three, और जो आपका थ्री ट्वेंटी फोर है उसका 20 अगस्त को एग्ज़ाम है, तो उसका थोड़े टाइम बाद रिलीज़ होगा। तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये नए टैब में आपका वेबसाइट खुलेगा, ठीक है। तो मैं आ, अलग से ऑलरेडी टैब ओपन करके रखा हूँ, तो ये आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से ये सभी पोस्ट का 1479 से लेके 1487 तक का रिलीज़ हो गया है। कैसे डाउनलोड करना है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, जब आपने फॉर्म फिल किया था तो रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा, उसको यहाँ पे डालना है, और अपना ईमेल आईडी, जो भी ईमेल आईडी आपने डाला हुआ है। अगर आप ईमेल आईडी भूल गए हो तो यहाँ से आप फॉरगेट कर सकते हो। फॉरगेट जब करोगे तो आपको ऑप्शन आएगा किसका, ईमेल एड्रेस और डेट ऑफ बर्थ का। तो ये डाल के अपना रजिस्ट्रेशन नंबर अगर आप भूल गए हो तो यहाँ से फॉरगेट कर सकते हो, ठीक है। सो मैं कुछ आपको एडमिट कार्ड जो है वो दिखा देता हूँ, कुछ बच्चों ने भेजा है जिसमें इंस्ट्रक्शन आपको दिखा देता हूँ। 30 जुलाई को एग्ज़ाम है, ये आपका Mechanical पोस्ट का है जो कि रिपोर्टिंग टाइम नाइन ए एम है और 10 बजे से लेके साढ़े ग्यारह बजे तक होगा। सेंट मैरी स्कूल है फाटम में, जो है वो नॉर्मली इसी में सेंटर हर बार होता है, तो वही स्कूल है आपका। इससे ज़्यादा भी आई थिंक सेंटर हो सकता है मोस्ट प्रॉब्ली, क्योंकि एक स्कूल में पूरा सेंटर एकोमोडेट नहीं होगा। काफ़ी सारे एग्ज़ाम, काफ़ी सारे बच्चे फॉर्म भर रखे हैं, तो और भी सेंटर हो सकते हैं। आप अपना सेंटर जो है वो कमेंट में बताना कि आपका कहाँ हुआ है। और जो इवनिंग शिफ्ट में जिनका एग्ज़ाम है आ, उनका जो है वो दो बजे से लेके साढ़े तीन होगा, रिपोर्टिंग टाइम एक बजे का होगा। और जो है वो इसके अलावा अगर मैं आ, बात करूं इंस्ट्रक्शन की, तो आपकी नॉर्मली बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं रहता है कि ऑफलाइन एग्ज़ाम में बहुत सारी चीज़ें। आपको अपना एडमिट कार्ड ले जाना है और एक आईडी प्रूफ ले जानी है, बस दो चीज़ें होना चाहिए। बाकी और भी कोई भी सामान, इलेक्ट्रॉनिक सामान, कोई भी चीज़ें आपको वहाँ कैरी नहीं करना। नब्बे मिनट यानी डेढ़ घंटे का एग्ज़ाम होगा, अस्सी क्वेश्चन होंगे। ये सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी पहले से पता है। बस ये ध्यान रखना है कि ओ एम आर सीट को आप अच्छे से फिल करना। बाकी आप बताओगे तो मैं उस पर अलग से एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो ओ एम आर शीट को आपको अच्छे से फिल करना है, अच्छे से डार्क करना है, पेंसिल जो है वो आप बढ़िया वाला लेके जाना है, ठीक है। तो पेंसिल, सॉरी पेंसिल कह रहा हूँ, आई मीन पेन जो है वो आप बढ़िया वाला लेके जाना ताकि अच्छे से फिल कर पाओ, ठीक है। जो जिसके निब जो है वो थोड़े थिक होते हैं यानी मोटे होते हैं, तो उससे जल्दी ईजिली फिल होगा, तो वैसा पेन लेके जाना आपके लिए बेटर होगा, क्योंकि मोस्टली अब ऑनलाइन एग्ज़ाम होते हैं तो ओ एम आर सीट वाले आपको आदत नहीं होती है एग्ज़ाम देने का, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता रहा हूँ। बाकी इसके अलावा कोई भी अगर आपके डाउट होते हैं तो कमेंट में मुझे बताना, ठीक है। तो इसके अलावा जो है वो Mechanical इलेक्ट्रॉनिक्स के कोर्सेस ऑलरेडी अवेलेबल हैं। अभी आपका रिवीजन बैच चल रहा है जिसमें लाइव क्लासेस चल रही हैं, ठीक है। तो अगर आपका सिलेबस रिवाइज नहीं हुआ है तो ये बैच Mechanical का ज्वाइन करके रिवाइज कर सकते हो। उसके अलावा जो है वो टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए सैटेलाइट बैच अवेलेबल है जिसमें आपका कोर्सेज टेस्ट सीरीज़ दोनों इंक्लूडेड है, ठीक है। सो ये सभी जो है वो अवेलेबल है। मैथ का अलग से कोर्सेज अवेलेबल सभी के लिए कॉमन है। तो अगर आपका मैथ वीक है, बिकॉज वी एस एस सी में मैथ अच्छा खासा आता है, तो Mechanical Adda ऐप डाउनलोड करना है और देन उसके बाद वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। सो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thanks for watching.